यह है दोस्तों वीडियो का part two PHIL HEATH biography में। अब ये कहानी शुरू होती है दोस्तों 2012 के साल से। PHIL HEATH ने 2011 में सक्सेसफुली अपना टाइटल क्लेम करा और अभी वो पब्लिक में एक हीरो की तरह से दिखाई देने लग गए थे। 2012 के इस साल में जब ये उतरे स्टेज पे अपना टाइटल डिफेंड करने तो इनकी पॉपुलैरिटी उस टाइम बहुत ही अच्छी बनी हुई थी। फिल इस शो के अंदर दिखाई दिया एब्सोल्युटली थिक और बहुत ही ज़्यादा डेंस और यहाँ पर PHIL HEATH इतने ज़्यादा कंप्लीट नज़र आ रहे थे कि कोई भी और दूसरा बॉडी बिल्डर उनके आगे स्टेज पे टिक ही नहीं पा रहा था। यहाँ पर काई ग्रीन इनके सबसे बड़े एक दावेदार के रूप में नजर आए और साथ में इनके बिल्कुल आकर के खड़े हो गए। लेकिन थिकनेस और राउंडनेस जो PHIL HEATH की मसल्स में उस टाइम तक आ चुकी थी वो किसी भी कंपेटिटर पे नहीं थी। ये एक one of the best look थी PHIL HEATH की जो काफ़ी अंडररेटेड रही है। 2012 की लोग बात नहीं करते, बट इस साल PHIL HEATH और हैनी रम्बॉट ने डिसाइड किया था कि वो लोग मसल थिकनेस के ऊपर जाएंगे और ज़्यादा साइज़ पुट ऑन करेंगे। तो ये फिजिक बिल्कुल डिफरेंट थी 2011 वाले इनके वर्जन से, लेकिन एट द सेम टाइम बिल्कुल परफेक्ट प्रपोर्शनेट फिजिक थी। यहाँ पर PHIL HEATH दूसरी बार अपना टाइटल क्लेम कर लेते हैं और यही वो साल था दोस्तों जिसके बाद सब चीज़ें बदल जाने वाली थी, क्योंकि 2013 20 सितंबर को एक फिल्म रिलीज़ होती है जिसका नाम था जनरेशन आयरन। यहाँ से कम्प्लीटली स्टोरी बदल गई क्योंकि इस मूवी ने सेट किया था PHIL HEATH का एक अलग नैरेटिव ऑडियंस के बीच और काई ग्रीन का एक बिल्कुल ही अलग नैरेटिव ऑडियंस के बीच में। ये फिल्म दिखाती है सारे ही एथलीट्स की प्रेपरेशन को जो 2012 के मिस्टर Olympia में कम्पीट करने जा रहे थे। यानी कि ये फिल्म रिलीज तो 2013 में हुई थी लेकिन दिखा रही थी 2012 मिस्टर Olympia का टाइम। फिल्म में कई सारी ऐसी चीज़ें दिखाई गई जिसने कि ऑडियंस के दिल को और ऑडियंस की पूरी की पूरी एक सोच को कुछ अलग तरीके से टच कर लिया था। ये फिल्म दिखाती है काई ग्रीन कैसे एक ऑर्फन चाइल्ड थे, जिसमें बिल्कुल सच्चाई है, ये सच बात है, और किस तरीके से उन्होंने स्ट्रगल किया लाइफ में बहुत ही ज़्यादा अलग-अलग टफ सिचुएशंस का सामना करते हुए और 2012 तक भी स्ट्रगल ही कर रहे हैं। लेकिन उसी के साथ-साथ ये फिल्म ये भी दिखाती है कि PHIL HEATH जो अभी चैंपियन है वो कितने ज़्यादा अमीर है, उनका बैकग्राउंड कितना स्ट्रांग है, महंगी महंगी घड़ियाँ पहननी, लग्जूरियस कार में घूमना, एक बढ़िया महंगा आलीशान बंगला और हर चीज़ उम्दा, किसी चीज़ में कोई कमी नहीं। और वहीं पर ही काई ग्रीन का एक अलग नैरेटिव रहता है और वो नैरेटिव रहता है उनकी गरीबी के अराउंड, उनका एक लो लिविंग स्टैंडर्ड उसके अराउंड। पूरी फिल्म में PHIL HEATH बहुत ही इंटेलिजेंट एक स्मार्ट पर्सन है जो काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को अलग ढंग से करते हैं और चैंपियन भी हैं, लेकिन एट द सेम टाइम उनके अंदर एटीट्यूड काफ़ी ज़्यादा है, एक घमंड जिसको कह सकते हैं हम। फिल्म के ख़त्म होते होते ये पता लगता है कि PHIL HEATH इस टाइटल को जीत जाते हैं और दुर्भाग्य से काई ग्रीन की वही ख़राब किस्मत उनको वहीं लाके रख देती है। और असल में काई ग्रीन की इस फिल्म में हार ज़रूर हुई थी, लेकिन लोगों के दिलों में काई ग्रीन जीत गए थे। तो फिल्म काफ़ी ज़्यादा इमोशनल थी, मैं भी उस टाइम पे बहुत ज़्यादा कनेक्ट कर गया था इससे, क्योंकि फिल्म में जो चीज़ें दिखाई जाती है वही चीज़ें सच भी लगती है। जिस तरीके से PHIL HEATH को दिखाया गया, एक वो काफ़ी ज़्यादा विलेनाइज्ड कैरेक्टर बन गया और लोगों ने PHIL HEATH की जगह काई ग्रीन को पसंद करना अब शुरू कर दिया था। आखिर में मूवी के काई ग्रीन रोते भी हैं, तो काफ़ी ज़्यादा मैं भी इस चीज़ से थोड़ा हिल गया था कि यार ये क्या ही चीज़ दिखा रहे हैं और काफ़ी अच्छी फिल्म दिखा रहे हैं। लेकिन एट द एंड वो सिर्फ एक फिल्म ही थी जिसमें कैरेक्टर बिल्डअप किया गया था, इमोशंस ऐड किए गए थे और चीज़ों को एक इंसान के लिए काफ़ी ईजी और दूसरे के लिए बहुत टफ दिखाया गया था।
He's the gift. I don't represent gifts.
I think he's had a lot of help. A lot of help.
Problem ये थी PHIL HEATH का जैसा उस टाइम पे कैरेक्टर दिखाया गया था, एक ऐसा इंसान जो रईस है, घमंडी है और टॉप पे है, ठीक वैसे ही कैरेक्टर मैं एक मूवी में देख चुका था जिसका नाम था आयरन मैन। और इस कैरेक्टर के अंदर भी सेम यही एलिमेंट्स डाले गए थे, अमीर, इंटेलिजेंट, घमंडी और हमेशा ही जीतने वाला। तो मेरे दिमाग ने उस टाइम सोचना शुरू करा कि ये कैरेक्टर वैसा ही है, बस वहाँ पर एक सुपर हीरो है, यहाँ पर एक बॉडी बिल्डर, लेकिन कैरेक्टर के एलिमेंट्स बहुत एक दूसरे से मेल खाते हैं। तो PHIL HEATH का कैरेक्टर मुझे उन्हीं की तरह दिखने लग गया और ये कैरेक्टर अपने साथ एक स्मार्टनेस लेकर आया, एक एटीट्यूड भी साथ लाया।
You know, for me as Mr. Olympia, it's not about beating your competition, about crushing those dreams of those other guys, you know, and that's what I've got to do. I've got to crush their dreams.
और सबसे बड़ी बात, ये कैरेक्टर नंबर वन था। धीरे धीरे करके पता नहीं होता आपको, लेकिन आप उस एथलीट के भी फ़ैन बनने लग जाते हो। लेकिन जाहिर सी बात है, मैं ऐसा फ़ैन नहीं हूँ जो गलतियों को नज़रअंदाज करे और सिर्फ पॉजिटिव चीज़ें ही दिखाए। इसके आगे मैं वीडियो में ये भी बताऊंगा कि PHIL HEATH ने जो चीज़ें ख़राब करी हैं, जो उनका एक एटीट्यूड घमंड रहा है, वो चीज़ें भी एक्चुअली में उनके अंदर में है प्रेजेंट, और हार को एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं वो अंदर से, क्योंकि उनको हमेशा जीतना है। इंटरेस्टिंग बात बताऊं, मुझे पहले PHIL HEATH पसंद नहीं थे, लेकिन बाद में चीज़ें धीरे धीरे करके डेवलप होती है, आपको एक सेंस आती है बॉडी को जज करने की, किस तरह उसका एक फ्रेम, स्ट्रक्चर, राउंडनेस, थ्री डीनेस होती है, क्या कंडीशनिंग को कहते हैं, क्या हार्डनेस, ग्रेनीनेस कहलाई जाती है। इन चीज़ों के मायने जैसे जैसे मुझे समझ आने लगे, मुझे पता लगने लग गया कि ये बॉडी एक अच्छी बॉडी है। पर हाँ, काई ग्रीन इनके बिल्कुल साथ में खड़े होते थे और वो इतने ज़्यादा कंपेरेबल थे कि एक सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट चैलेंजर PHIL HEATH के आगे बन के चल रहे थे। आज तक भी PHIL HEATH ये मानते हैं कि इनसे बड़ा प्रतिद्वंदी मेरे सामने अभी तक और कोई नहीं आया। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, जनरेशन आयरन ही वो मूवी थी जिसकी वजह से PHIL HEATH और काई ग्रीन में काफ़ी ज़्यादा दुश्मनी भी पैदा हो गई थी, क्योंकि उससे पहले 2011-12 या और उससे पहले के सालों में ये दोनों एक साथ ट्रैवल करा करते थे और एक अच्छे दोस्त के रूप में ये रहते थे।
It's kind of one of those pump and iron mo- uh, moments, right? With Arnold and uh, Lou in the back seat of the.
Yeah. <laughs> Big Louie.
Yeah, bro.
I'm here with Big Louie.
Yeah. I thought it was on.
This
लेकिन इस मूवी ने तो बोला ही ये था कि काई ग्रीन एक एनिमी है।
This is Kai Greene, his nemesis, his enemy.
His nemesis, his enemy.
तो कुल मिला के इस मूवी ने सारी चीज़ें बदल दी। इसके बाद 2013 का ईयर आ जाता है। काई ग्रीन की अब हाइप इस साल काफ़ी ज़्यादा बन गई थी। उन्होंने ना एक फ़ैन पोस्टर पे साइन कर दिया था और ये बोल दिया था कि मैं ही इस साल का मिस्टर Olympia बनूंगा। पर जब PHIL HEATH अपना टाइटल डिफेंड करने उतरे तीसरी बार, तो स्टेज पे इन्होंने एक ऐसी बॉडी दिखाई जिसके लिए PHIL HEATH आज भी मानते हैं कि उनके हिसाब से ये उनकी लाइफ की बेस्ट बॉडी थी और इस बॉडी का कोई तोड़ नहीं है, ना उससे पहले ना उसके बाद। ये चीज़ काफ़ी हद तक सच निकली और प्री जजिंग जैसी शुरू हुई तो पहला कॉल आउट होता है दोस्तों जब जजेस एक पहली निगाह डालते हैं एथलीट्स पे। उस कॉल आउट के तुरंत बाद ही जजेस ने PHIL HEATH को एक कोने में खड़ा कर दिया।
Into this top group. Group.
तो इंटरेस्टिंग ये हुआ कि PHIL HEATH ये सोचने लग गए कि क्या मैं इतना अच्छा हूँ कि मुझे कंपेयर नहीं कराया जा रहा है, या फिर मैं इतना ख़राब आया हूँ कि मुझे कंपेयर कराने लायक ये लोग समझते नहीं। तो एक्चुअली में यही हुआ था कि वो इतने अच्छे थे कि उनको कंपेयर ही नहीं कराया गया और जजेस ने उनकी फर्स्ट प्लेसिंग फिक्स करते हुए उनको कोने में खड़ा कर दिया था और प्री जजिंग में ही यही डिसाइड कर लिया था कि ये फाइनल्स में भी हमारा विनर बनेगा। आखिर वही हुआ, तीसरी बार टाइटल PHIL HEATH ने जीत लिया, लेकिन फिर भी फैंस की ओर से PHIL HEATH को एक तगड़ा बैकलैश मिलता है।
Even with a perfect score, I got, you know, obviously a lot of negative feedback from fans. I think they, you know, they really wanted to see a change um, because they were very excited what Kai Greene presented in 2012. Mm-hmm. And, you know, my hat goes off to the guy. I mean, he, he definitely prepared well for that.
Kai Greene काफ़ी एक चर्चित एथलीट बन गए थे, लेकिन लगातार एक हार मिलने से उनके अंदर अब गुस्सा बढ़ना शुरू हो गया था। और वहीं दूसरी तरफ फिल ये चाहते थे कि लोग मुझे एक्सेप्ट कर ले, पर डेफिनेटली अब दोस्तों काय और फिल के रिलेशंस पहले की तरह नॉर्मल तो नहीं रहे थे। हालांकि दोस्तों हैरानी की बात यह है कि आज ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, क्योंकि जो समय होता है ना वो अपने साथ एक मैच्योरिटी लेकर के आता है। आज दोनों एथलीट्स में से कोई भी मिस्टर Olympia में नहीं खेलता और इसलिए वो सारी चीज़ों से अभी ऊपर आ चुकी हैं जीत हार से। खैर 2014 में चीज़ें इस तरीके से नहीं थी, काफ़ी गर्म वातावरण होता जा रहा था और ये साल दोस्तों एक इतिहास को जन्म देता है। दोस्तों इससे पहले थोड़ा सा वीडियो को रोक करके हम एक प्रोडक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों ये है BIOZYME आइसो जीरो कार्ब, एक एनहेंस्ड एब्जॉर्प्शन फॉर्मूले के साथ आने वाला हाईएस्ट क्वालिटी वे प्रोटीन। अब इसके अंदर आइसोलेट वे प्रोटीन पाउडर डाला गया है जिससे कि डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन बनता है रियली फास्ट। नतीजा ये निकलता है कि आप जिम में जा रहे हो, मसल बिल्ड कर रहे हो, तो आपकी मसल ग्रोथ और एम जल्दी पूरा होगा। स्पेशली जो लोग लैक्टोज इंटॉलरेंट है उनके लिए प्रोटीन बहुत सही है। उनको यहाँ पर गैस, ब्लोटिंग, आईबीएस जो खराब प्रोटीन, लो ग्रेड प्रोटीन से हो सकता है, यहाँ पर नहीं होने वाला है। फ्लेवर की बात करूं तो ये आता है इसमें ICE CREAM CHOCOLATE. ये फ्लेवर आपके अंदर ग्रो होता है जैसे जैसे आप इसको कंज्यूम करते हो, तो इसको आप ऐड कर सकते हो एक से दो स्कूप अपने डेली रिजीम में अगर आपको एक अच्छी मसल ग्रोथ चाहिए। परचेज लिंक मैंने एज यूजुअल डाल दिया है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कूपन कोड आपको सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो सही में थम्स अप प्रोटीन है, आप परचेज करना चाहो कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों अपनी वीडियो पे वापस चलते हैं। तो 2014 का दोस्तों ये साल याद रखा जाता है एक ऐसी ऐतिहासिक लड़ाई के लिए जो Olympia में इससे पहले हमने और कभी नहीं देखी थी। छोटे मोटे कॉम्पिटिटर्स में तो बहसबाजी होती रहती है, लेकिन ये लड़ाई होने वाली थी दुनिया के top two best body builders के बीच में। प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोस्तों काफ़ी ख़राब माहौल होना शुरू हो गया था और काय ग्रीन यहाँ पर डेस्परेट थे टाइटल के लिए। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के शुरुआत में फिल ने बोल दिया था कि वो इस साल का मिस्टर Olympia यानी 2014 का डेडिकेट करते हैं अपने फादर को जो अब नहीं रहे। और फिल ने बोला कि मैं मानता हूँ कि सारे एथलीट्स बहुत ही हार्ड वर्किंग है, सभी लोग मेहनत करते हैं, लेकिन इस साल ये टाइटल मैं जीतूंगा, ये मैंने अपने फादर को वादा किया था। तो बीच में एकदम से काय ग्रीन उनको इंटरप्ट करते हैं इस कन्वर्सेशन में।
That, you know, I'm going to bring one home for him. And that's what I intend to do. I'd be foolish to come up here, like I said before.
That's what the first three should have been.
Play.
That's what the first three should have been.
तो काई ग्रीन उनको अचानक से बीच में इंटरप्ट करते हुए बोलते हैं कि अगर डेडिकेट करने हैं तो पहले तीन जो मिस्टर Olympia थे वो कर दो, अब वाला क्यों कर रहे हो? और फिल को यहीं पर एकदम से गुस्सा आना शुरू हो गया। उससे पहले वो हालांकि पोलाइटली ही बात कर रहे थे, अगर आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरी देखी है, बट इस तरीके से यहाँ पर आर्ग्यूमेंट एकदम हीटेड होना शुरू हो गया और चीज़ें बिगड़ने लगी।
Oh, you think you're the only person that has ever gone through something in your life.
Phil ने काय को बोला कि तुम्हें क्या लगता है सिर्फ ज़िंदगी में तुमने ही सारी स्ट्रगल्स देखी हैं, सारा हार्ड वर्क, सारी मेहनत तुम्ही ने करी है, हम लोगों को सब ऐसे ही मिल गया क्या? हालांकि फैंस को यही लगता था because generation are ने चीज़ें इसी तरीके से रिप्रेजेंट करी थी। उसी के साथ साथ फिल काई ग्रीन को ये भी बोलते हैं कि तुम्हारी ज़िंदगी एक्सक्यूजेस बनाते हुए बीती है।
You've talked about the past your whole entire career, making excuses. Yes.
Making excuses.
Yes. Yes.
Phil काय को कहते हैं कि 2011, 12, 13 तीनों साल तुम कुछ ना कुछ बोलते रहे, अपने लिए चीज़ों को बहुत ही मुश्किल बताते रहे और दूसरों को चीज़ें ईजीली मिल जाती है लाइफ में, ऐसा करके दिखाते रहे ऑडियंस को। साथ ही साथ 2013 में तुमने फ़ैन पोस्टर साइन कर दिया, मिस्टर Olympia नहीं बन पाए उसके बाद। अब इस बार भी 2014 में भी फ़ैन पोस्टर साइन कर देते हो और अपने नाम के नीचे मिस्टर Olympia लिख देते हो। तो फिल ने बोला कि ऐसा नहीं करना चाहिए। तो काय ने बोला था कि पास्ट is the past, मतलब पहले नहीं जीत पाया लेकिन इस साल ज़रूर जीतूंगा। बाकी आर्ग्यूमेंट इसी तरीके से बढ़ता चला गया। कॉन्टेस्ट के एंड में बॉब चिकरियालो काई ग्रीन से पूछते हैं कि क्यों तुम्हें लगता है कि तुम PHIL HEATH को हरा दोगे, इसके तीन फैक्ट्स बताओ। तो काई ग्रीन ये तीन फैक्ट्स देते हैं।
Fact one, he'll outweigh him by 40 pounds. Fact two, he'll be wider. Fact three, it's all over from the rear. And that's just it. That's how it's gonna be.
इसके बाद यही सेम सवाल PHIL HEATH से पूछा जाता है कि क्यों तुम्हें लगता है काई ग्रीन तुम्हें बीट नहीं कर सकते, तो फिल का जवाब आता है ये।
So give me three facts as to why Kai can't beat you on stage. 2011, 2012, and 2013.
तो इस तरीके से माइक पटकते हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस एंड हो जाती है। लेकिन ये चीज़ फिल समझ गए थे कि ये बात यहाँ एंड नहीं होने वाली और इनके अंदर का जो गुस्सा है वो ज़रूर से स्टेज पे काय कहीं ना कहीं निकालेंगे। तो दोस्तों ये एक ऐसा मोमेंट था जो अगले दिन हमने देखा प्री जजिंग मिस्टर Olympia 2014 में, जब ये दोनों बॉडी बिल्डर साथ में पोजिंग कर रहे थे और एक ऐसा मोमेंट आया जब ये आपस में टकराए, ये दोनों back double bicep pose hit कर रहे थे और स्पेस के लिए हमेशा बॉडी बिल्डर्स एक दूसरे को पुश करते हैं अपना पोज अच्छा हिट करने के लिए। इसके अंदर ये देखने को मिलता है कि काय फिल की ओर झुकते जा रहे हैं अपना पोज हिट करने के लिए और लगातार उनको कोहनी मारते जा रहे हैं। और ये डेफिनेटली देखो काई ग्रीन के अंदर एंगर इश्यूज थे और वो एक बचपन से उनके साथ में प्रॉब्लम है। इस चीज़ को मैं ऐसे नहीं कह रहा कि वो कोई ख़राब इंसान है, मैं ये नहीं आपके आगे पोर्ट्रे करना चाहता हूँ, because हर कोई यहाँ पर मेहनत ही करके आता है, हर एक इंसान का नेचर अलग होता है। लेकिन एक प्रॉब्लम ज़रूर है उनके साथ में कि उनको गुस्सा आ जाता है और फिर वो कंट्रोल नहीं कर पाते खुद को। यहाँ पर काई ग्रीन ने इस पोज में करा, उसके बाद इन्होंने घुमा करके अपनी जो पोनी टेल थी, अपनी चोटी, वो PHIL HEATH के ऊपर इन्होंने मारी।
और उसके ऊपर PHIL HEATH ने रिएक्ट करा सिर्फ हंस करके। अगेन फिल ने यहाँ पर कोई बदतमीजी नहीं करी, कोई वायलेंट बिहेवियर नहीं अपनाया। तीसरा पोज आता है मोस्ट मस्कुलर का और उसके अंदर भी PHIL HEATH अपना पोज पहले हिट कर लेते हैं और फिर काई ग्रीन उनको टच करना शुरू करते हैं और फिर झटके से उनको एकदम धक्का मारते हैं और उनका हाथ नीचे कर देते हैं। इसके अंदर अगर आप देखो मोस्ट मस्कुलर में तो काई ग्रीन फिल के बहुत ही पास खड़े हुए हैं, उनकी ओर बेंड हो रहे हैं और फिल क्योंकि अपना पोज पहले हिट कर चुके हैं तो फिल को यहाँ से मूव करने की और अपनी जगह से हिलने की कोई ज़रूरत नहीं है। इवन काई ग्रीन के पास में उस तरफ पे बहुत ज़्यादा स्पेस खाली पड़ा है, लेकिन वो स्टिल PHIL HEATH के बाद में पोज हिट कर रहे हैं और फिर उनको खुद से टच कर रहे हैं। तो यहाँ पर चीज़ें समझ में ये आती हैं कि काई ग्रीन लड़ने के मूड में इसमें थे और ये चीज़ इससे पहले कभी नहीं हमने देखी। स्टीव वाइनबर्गर ने दोनों एथलीट्स को डांटा और इनको सेपरेट किया। स्टिल PHIL HEATH हंस रहे थे, लेकिन जब इन्होंने पलट के एक दूसरे को देखा तो दोनों में कुछ बातचीत हुई और यहाँ पर इनको सेपरेट कर दिया गया। तो ये देख के बड़ा मज़ा आया फैंस को, लेकिन एथलीट्स के साथ में कोई बहुत फन सिचुएशन नहीं होती, ना PHIL HEATH के लिए ना काई ग्रीन के लिए। और दोनों के अंदर एक गुस्सा था, दोनों को अपने आप को साबित करना था वर्दी एक तरह से। काई ग्रीन को ये साबित करना था कि मैं मिस्टर Olympia जीतने लायक हूँ, PHIL HEATH को ये साबित करना था कि मैं अब एक सही में चैंपियन हूँ और मुझे वही अटेंशन मिले जो काई ग्रीन को मिल रहा है। खैर दोस्तों, उस साल Olympia की फिफ्टियथ एनिवर्सरी थी और इस स्पेशल मौके पे उस बार सिर्फ उसी साल के लिए दिया गया एक गोल्डन सैंडो, और जो जीतता उसको ये सैंडो मिलता। तो दोनों फिल और काई के अंदर ये था कि ये हमें चाहिए, पर नतीजा वही निकलता है जो लोग चाहते थे कि अब बिल्कुल भी ना हो। और काई ग्रीन को भी अभी तक एक लास्ट होप थी कि मैं जीत जाऊंगा शायद, पर आखिरकार PHIL HEATH इस टाइटल को जीत लेते हैं चौथी बार और गोल्डन सैंडो भी उनको दे दिया जाता है। तो यहाँ पर अगेन एक बहुत तगड़ा बैकलैश मिला इस मिस्टर Olympia को और PHIL HEATH जीत कर भी शो को हार गए, क्योंकि एज अ चैंप सिर्फ जजेस ने उनको एक्सेप्ट किया था, पर जनता अपना हीरो चुन चुकी थी और यहाँ पर काई ग्रीन उनके एक्चुअल ट्रू चैंपियन थे। आज तक भी मोस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल मिस्टर Olympia में इस मिस्टर Olympia का नाम आता है दोस्तों, और बहुत सारे लोग मानते हैं कि उस दिन काई ग्रीन को जिता देना चाहिए था। स्टीव वाइनबर्गर कहते हैं आज भी इस वाली कॉन्ट्रोवर्सी पे कि PHIL HEATH और काई ग्रीन में फिल एकदम क्लियर चैंपियन थे, हर एक पोज उन्होंने जीता था और इसीलिए परफेक्ट स्कोरिंग हमने उनको दी। खैर ये उनके शब्द हैं, आ, लोगों का अपना ओपिनियन है। Olympia इसीलिए हर साल कंट्रोवर्शियल तो बनता ही है। वैसे अगर PHIL HEATH भी हारते तब भी Olympia कंट्रोवर्शियल बनता। खैर अभी काई ग्रीन के लिए इतना ज़्यादा बन गया था कि उन्होंने आखिरकार इस लड़ाई से ही हार मान ली और हमेशा हमेशा के लिए Olympia को छोड़ दिया। तो यहाँ पर PHIL HEATH और काई ग्रीन की लड़ाई आखिरकार ख़त्म होती है। काई ग्रीन की पॉपुलैरिटी यहाँ से और आसमान छूना शुरू कर देती है। वहीं PHIL HEATH की बात करूँ तो उनका यहाँ और डाउनफॉल आया। जो बैकलैश फिल चाहते थे कम हो वो और ज़्यादा बढ़ गया, क्योंकि जनरेशन आयरन मूवी में वो ऑलरेडी विलन थे और यहाँ पर जीतने के बाद अब वो बिल्कुल ही एक ऐसे इंसान बन गए जिनको कि लोग जल्दी से जल्दी हारते हुए देखना चाहते थे। और यहीं लग जाता है दोस्तों 2015 का ईयर। यहाँ पर काई ग्रीन एक इमोशनल वीडियो डालते हैं यूट्यूब पे और रोते हुए बताते हैं कि अब वो Olympia में कभी कम्पीट नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें सही नहीं हो रही उनके हिसाब से। और अब वो नहीं आने वाले कभी भी। ट्रू हीरो काई ग्रीन के जाने के बाद अब विलन PHIL HEATH को कोई देखना नहीं चाहता था। फिल ने कई बार काई ग्रीन को बुलाया कि साइन करो अपना कॉन्ट्रैक्ट और आओ कम्पीट करने के लिए अगर तुम्हें सही में लड़ने का शौक है तो। लेकिन लड़ने का शौक नहीं है तो भी बोल दो, कम से कम फैंस को तो क्लियर हो जाए, जो बात अपने आप में जायज़ थी। पर किसी भी तरह काई ग्रीन ने इन बातों पर रिस्पॉन्ड नहीं करा। हालाँकि Olympia उनको हर साल एक इन्विटेशन भेजती रही। यहाँ नाम तो कई सारे थे, Shawn Rhoden, Big Ramy, Dennis Wolf, Roelly Winklaar, लेकिन कोई भी काई ग्रीन को रिप्लेस करने लायक नहीं था। और PHIL HEATH को अब चुनौती देता तो देता कौन। इसीलिए PHIL HEATH इन टाइटल्स को आगे जाके इजीली जीतने लग गए, स्पेशली 2015 के ईयर में, जहां उनको कोई भी एक बड़ी चुनौती देने वाला एथलीट नहीं था। सारे एथलीट्स थे तो सही, लेकिन उनसे बहुत ही पीछे पीछे। ये भी माना गया 2015 के साल में कि अगर काई ग्रीन उस साल आ जाते तो डेफिनेटली PHIL HEATH को हरा देते और स्ट्रीक तोड़ देते उनकी। खैर, हीथ अपना पांचवा टाइटल जीत गए यहाँ और 2016 का ईयर लग जाता है इसके बाद। 2016 में भी PHIL HEATH को कोई रोकने वाला नहीं था और बहुत ईजिली वो अपना छठा टाइटल जीत लेते हैं। अब ऐसा लगने लग गया था, डोरियन येट्स और रॉनी कोलमैन जैसे लोगों ने उस समय पे कमेंट किया कि Olympia इंटरेस्टिंग तो हो ही नहीं रहा है, आज के ज़माने में कोई भी बॉडी बिल्डर PHIL HEATH को टच करने लायक नहीं है, यानी कि PHIL HEATH माइल्स अहेड हैं उन सारे ही एथलीट से जो अभी कम्पीट कर रहे हैं। उन्होंने कहा था कि फिल इस समय पे नाइन्टीज़ की कंडीशनिंग तब की हार्डनेस दिखा रहे हैं, लेकिन बाकी के एथलीट्स इनसे काफ़ी पीछे होने के कारण इनको कोई तगड़ी चुनौती नहीं दे पा रहा, और अगर तगड़ी चुनौती कोई देगा नहीं तो कंपटीशन कैसे अट्रैक्टिव बनेगा। और इसीलिए इस कंपटीशन को अट्रैक्टिव बनाने के लिए काई ग्रीन तो अब थे नहीं, तो PHIL HEATH को कंपेयर करा जाने लग गया नाइन्टीज़ के बॉडी बिल्डर्स से। ये बोला जाने लग गया कि PHIL HEATH Shawn Ray के आगे भी नहीं खड़े हो सकते। इसीलिए फिल की पॉपुलैरिटी यहाँ से और डूबती चली गई। 2017 में PHIL HEATH वापस आते हैं Olympia खेलने और इस बार अपनी लाइफ की सबसे बड़ी फुल राउंडेड फिजिक लेकर के सबसे भारी वजन पे उतरते हैं। करीबन करीबन ये वजन था 248 एलबीएस, जहां ये सिर्फ 242, 243 के वजन पे ही कम्पीट करा करते थे, इस बार 248 पर आ गए। और 2011 के अपने स्टेज वेट से ये 13 पाउंड्स ऊपर थे और ये फुलनेस, ये राउंडनेस इनको कर दे रही थी सबसे ज़्यादा बड़ा पूरे कॉम्पिटिशन की स्टेज पे। लेकिन सिर्फ इतना नहीं था बहुत, क्योंकि बिग रैमी के साथ आके खड़े हो गए बिल्कुल इनके बराबर में, और यहाँ पर सेकंड प्लेस बिग रैमी ने अचीव किया। ये माना जा रहा था कि बिग रैमी इस कंपटीशन को जीत सकते थे, लेकिन फिल ने यहाँ पर अपना सातवां टाइटल जीता और टाई कर गए आर्नोल्ड श्वार्ज़ेनेगर के साथ। तो ये दोनों लेजेंड्स बिल्कुल साथ साथ अभी खड़े हो जाते हैं, ऑब्वियसली पॉपुलैरिटी में नहीं, लेकिन Olympia की अचीवमेंट्स में ज़रूर। फिलहाल उस टाइम पे PHIL HEATH ने लगातार बैक टू बैक सात टाइटल्स जीते, वहीं आर्नोल्ड ने छः टाइटल्स एक साथ जीते थे और सातवां एक गैप के बाद। तो PHIL HEATH यहाँ पर जब अपना सातवां टाइटल जीतते हैं, एक अच्छी खासी Olympia स्पीच देते हैं और फिर से सारे एथलीट्स को वो कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं, ये बोलते हुए कि सभी लोग बहुत हार्ड वर्किंग है, सभी लोग बहुत अच्छे दिखे, और वो मानते हैं कि ये सब लोग उनके भाई हैं और कोई लड़ाई कोई झगड़ा नहीं है किसी में भी। तो ये स्पीच देने के बाद वो आर्नोल्ड के स्टाइल में बोलते हैं आई बी बैक।
डेफिनेटली PHIL HEATH जीत करके चले गए, लेकिन इस बार ये जीत उनके ऊपर बहुत ज़्यादा भारी पड़ गई। इस कंपटीशन के ख़त्म होते ही एकदम से इंटरनेट पे उनके मेम्स और उनके फ़ोटोज़ ट्रॉल होने लग गई और ये फ़ोटोज़ थी उनकी गट वाली, क्योंकि 2017 के इस साल में PHIL HEATH का गट इतना ज़्यादा बड़ा था जो कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे थे वो। हर एक पोज के बीच में उनका गट पहले दिख रहा था और छोटे फ्रेम के कारण वो गट बहुत ज़्यादा ही विजिबल हो रहा था। तो लोगों ने बोलना शुरू कर दिया कि ये एक प्रेग्नेंट मिस्टर Olympia है और यहाँ पर PHIL HEATH कम्प्लीटली रिजेक्ट कर दिए जाते हैं फैंस की ओर से। जजेस की अगर बात करी जाए तो जजिंग के पैरामीटर्स उस साल बिल्कुल बदल गए, क्योंकि वो लगातार देख रहे थे बॉडी बिल्डर्स का गट बढ़ता जा रहा है, पर बॉडी बिल्डर्स इस पर कंट्रोल नहीं पा रहे हैं। और उसी साल उन्होंने अपने स्टैंडर्ड्स बदले और गट वाले एथलीट्स को मार्क डाउन करने की बात कही। 2017 का Olympia ख़त्म होते ही फिल ने अपना टाइटल तो जीता, लेकिन उसी साल उनकी ज़िंदगी पर एक बहुत बड़ा खतरा मंडराने लगा, क्योंकि गट तो निकल गया था, लेकिन इससे बड़ी प्रॉब्लम थी उस गट के निकलने की वजह, और वो वजह थी हर्निया। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, ऑल About Olympia पे सबसे पहली वीडियो यही थी कि is PHIL HEATH hernia surgery fake. तो सबसे पहले स्टार्टिंग ही हमने यहाँ से करी थी अपने चैनल की। अब हर्निया फिल को बचपन से ही थी, उनकी दो साल की उम्र में हर्निया सर्जरी हो गई थी, जो बहुत ही ख़राब तरीके से करी थी डॉक्टर्स ने। और अब कॉम्पिटिशन्स खेलते खेलते PHIL HEATH की वो जो हर्निया है वापस से बाहर आने लग गई थी और बॉडी बिल्डर्स के हैवी लिफ्टिंग के कारण पेट पे प्रेशर पड़ता है, जिस वजह से हमारी इंटेस्टाइन बाहर दिखने लगती है हमारी नाभि से। तो हर्निया उनका इतना ज़्यादा था, उसी को हर्निया कहते हैं, वो इतना ज़्यादा हो गया था कि अब उनको ऑपरेशन की सख्त ज़रूरत थी। जब ऑपरेशन कराने गए तो उनको पता लगा कि सिर्फ उनको हर्निया नहीं है, उनको है इंटेस्टाइनल स्ट्रेंगुलेशन, यानी कि इंटेस्टाइन्स उनकी ब्लॉक है, या तो स्मॉल या फिर लार्ज, और ये इतना ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, इससे पूरा ब्लड फ्लो रुक जाता है और नतीजा ये हो सकता है कि किसी भी पल आपकी जान जा सकती है। तो फिल जिस चीज़ को सिर्फ एक हर्निया मान के बैठे थे वो एक्चुअली में इंटेस्टाइनल स्ट्रेंगुलेशन था और किसी भी मोमेंट ना ऐसा हो सकता था कि उनकी जान चली जाती, स्टेज पे भी Olympia की ऐसा हो सकता था, पर इस चीज़ से बिल्कुल वो वाकिफ़ नहीं थे। और डॉक्टर्स ने जब PHIL HEATH की इंटेस्टाइन्स खोली ना, तो वो इंटेस्टाइन्स फट गई, वो एक्सप्लोड हो गई। डॉक्टर्स खुद डर गए और वापस से ऑपरेशन करने में डॉक्टर्स को काफ़ी ज़्यादा, जितना उन्होंने टारगेटेड टाइम दिया था उससे तीन गुना उनको टाइम ज़्यादा लग गया। तो ऐसे में कई घंटों तक उनकी सर्जरी चली और इंटेस्टाइन्स डॉक्टर ने वापस से पुश करी अपनी जगह पर और पाँच इंच इंटेस्टाइन उनकी अंदर तक पुश करी, इतनी वो बाहर लटक गई थी। डॉक्टर्स ने कहा कि ये बहुत हैरानी की बात है कि PHIL HEATH इस तरीके से अपनी ज़िंदगी अभी तक जीते आ रहे थे, क्योंकि उनका जो एब्डोमिनल का सेक्शन, उनके एब्स जो हैं, उसको वो सिर्फ आधा यूज़ कर रहे थे, उन मसल्स को वो कंट्रोल ही नहीं कर सकते थे। और हमने स्टेज पे भी देखा कि वो अपने स्टमक को किसी भी तरह कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे, उन्होंने जितनी भी ताकत थी सारी लगा दी थी, लेकिन तब भी स्टमक अंदर नहीं होता था उनका। तो वो चीज़ें उनके साथ लाइफ लॉन्ग थी, लेकिन अभी हालत बदतर हो गई थी, इसलिए बिल्कुल पेट उनका बाहर लटकने लग गया था। तो डॉक्टर्स को हैरानी यही थी कि ये बंदा इस तरीके से जी भी कैसे सकता है, इसने अभी तक अपने इंटेस्टाइन्स की ब्लॉकेज को क्यों नहीं खुलवाया, इतने डिस्कम्फर्ट के साथ ये कैसे प्रेप कर रहा था।
अब ये सर्जरी तो हो गई, जैसे ऑपरेशन हुआ उसके पाँच हफ़्ते बाद फिल को वापस से प्रॉब्लम आने लगी और वो चीज़ें ठीक से उनके स्टमक में फिट नहीं हुई थी और नतीजा ये निकला कि उनकी दोबारा से सर्जरी हुई। तो 2017 के एंड तक अब उनकी दो सर्जरीज हो चुकी थी और इसी वजह से उन्होंने एक अपनी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ लूज़ कर दी और वो चीज़ थी आठवां सैंडो। एक बॉडी बिल्डर टॉप पे क्यों रहता है? क्योंकि वो परफेक्शन को चेज़ कर रहा होता है। PHIL HEATH ने पूरे लाइफ लॉन्ग एक ही बात बोली है कि मैं परफेक्शन को चेज़ करता हूँ।
I think the main motivation for me with this whole bodybuilding experience is knowing that there's no such thing as a, the perfect body. But I'm gonna chase it as hard as I can.
तो यहीं पर ही PHIL HEATH की हार का फैसला हो चुका था। डोरियन येट्स तक को रिटायरमेंट इसलिए लेनी पड़ी थी क्योंकि 97 के बाद वो उस तरीके से ट्रेनिंग नहीं कर पा रहे थे जैसे कि उससे पहले करते थे। और अब यहाँ PHIL HEATH का पेट दो बार खुल चुका था, तो इस हर्निया सर्जरी की वजह से अब वो उतना हार्ड और हैवी नहीं पुश कर पा रहे थे जिम में जितना वो मिस्टर Olympia ट्रेनिंग के लिए करा करते थे। और नतीजा ही निकला कि वो ऑफ सीजन नहीं लगा पाए। और यहीं PHIL HEATH ने एक गलत डिसीजन लिया अपनी लाइफ का। 2018 का वो साल उनको स्किप करना था, लेकिन उसी साल वापस से वो Olympia का टाइटल डिफेंड करने के लिए उतरते क्योंकि वो आठवें टाइटल का सवाल था, उनका खेलना बनता था। फिल अब उस इलीट कैटेगरी में जाने वाले थे जिसमें कि आज तक सिर्फ रॉनी कोलमैन और ली हैने जैसे एथलीट्स ही पहुंचे थे। आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर भी यहाँ तक नहीं पहुंच पाए थे। सिर्फ दो ही एथलीट्स रॉनी और ली थे जिनके पास आठ सैंडोज थे और फिल के पास सात सैंडोज थे। तो इसीलिए अपना आठवां सैंडो पाने के लिए वो उतर गए 2018 का Olympia खेलने। लेकिन वो फिजिक इम्परफेक्शन से भरी हुई थी। फिल के अंदर अब उस किस्म का साइज और राउंडनेस नहीं थी जैसे 2017 में वो दिखा चुके थे। गट उनका अभी भी कुछ कम नहीं हुआ था। हालांकि उनकी हर्निया बाहर दिखनी बंद हो गई थी, पर पेट पे उनका कंट्रोल अभी तक भी नहीं आया था और नतीजा उनकी बॉडी की बिल्कुल शेप बिगड़ गई। यहाँ पर एक अनएक्सपेक्टेड तरीके से एक ऐसा बॉडी बिल्डर उठ के आ गया जिसने कि एकदम से सब लोगों को हिला दिया और उसके जीतने के आसार किसी को नहीं लग रहे थे। ये नाम था शॉन रोडन। शॉन रोडन का ये फर्स्ट और लास्ट मिस्टर Olympia टाइटल था जिसमें कि उन्होंने अपनी लाइफ की बेस्ट फिजिक दिखाई और इतनी कमेंडेबल, इतनी अप्रिशिएबल फिजिक वो थी जिसका सामना PHIL HEATH नहीं कर पाए। प्री जजिंग में PHIL HEATH को ये पता लग जाता है कि वो इस टाइटल को हार चुके हैं और शॉन रोडन एक पॉइंट से उनसे आगे चल रहे हैं। ये बात हैनी रैम्बॉट ने फिल को बता दी थी। और फाइनल्स आते आते फिल ने अपना पूरा जोर लगाया, जो भी चीज़ें उनके पास थी वो सब इकट्ठी करी, एकदम कस के पोजिंग करी, जितना ज़्यादा स्ट्रिक्ट अपने आप को हार्ड पोज कर सकते थे उन्होंने सब करा। पर शॉन रोडन जानते थे कि फिल के वीक पोजेस कौन से हैं, तो उनको वहाँ एक्सपोज करने का उन्होंने एक बढ़िया प्लान बनाया। जब PHIL HEATH abdominals and thigh hit करने वाले थे तो शॉन उनको देखना शुरू कर चुके थे और लगातार देखते ही रहे। और वहाँ पर सबको पता था कि फिल से ये वाला पोज हिट नहीं होगा, पेट पे इनका कोई कंट्रोल नहीं है। और शॉन रोडन का था वो बेस्ट पोज, तो वहाँ पर ही उन्होंने एकदम सब कुछ क्लियर कर दिया। फैंस भी चाहते थे शॉन को जीतते हुए देखना, जजेस को भी बिल्कुल क्लियर था। तो इस कॉन्टेस्ट से पहले ही शॉन ने अपनी काफ़ी हाइप बनानी शुरू कर दी थी और बताया था कि फिल के कितने सारे पोजेस ख़राब दिखने शुरू हो चुके हैं। और सही में फ्रंट डबल बाइसेप जैसे पोजेस, साइड चेस्ट जैसे पोजेस और यहाँ पर abdominals and thighs in fact side tricep जैसे पोजेज भी जहाँ पर कि शॉन रोडन उतने स्ट्रॉन्ग नहीं दिखते, लेकिन ओवरऑल इतनी ब्यूटीफुल लुक थी ना उनके बॉडी की मसल्स की कि वो सिर्फ़ चैंपियन ही दिख रहे थे।
और ये एक वो टाइम था जब PHIL HEATH की स्ट्रीक टूट गई। फिल के लिए हार एक्सेप्ट कर पाना बिल्कुल ही इम्पॉसिबल हुआ और उन्होंने ये बोला कि जब मैं हारा तो उसके दो मिनट बाद तक क्या हुआ मुझे कुछ भी याद नहीं। फिल बोलते हैं उनको ऐसा लगा जैसे कि उनके सीने में किसी ने गोली मार दी। हालाँकि PHIL HEATH ये तो जानते थे कि लोग मुझे हारते हुए देखना चाहते हैं और इसीलिए जब उनको सेकंड प्लेस मेडल मिला तो उन्होंने लोगों को थोड़ा सा देखा जिसमें कि काफ़ी लोग उनकी तरफ देख के हंस रहे थे और अब बहुत ज़्यादा खुश थे।
फिल ने उन लोगों को देखा और हाथ हिला करके स्टेज के पीछे चले गए।
तो ये काफ़ी ज़्यादा एक ख़राब मोमेंट और लो मोमेंट था PHIL HEATH के करियर में। देखा जाए तो सेकंड प्लेसिंग Olympia में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है,
पर सेवन टाइम मिस्टर Olympia के लिए ये एक सबसे बड़ी हार है ज़िंदगी की।
पर चीज़ें यहाँ पर नहीं रुकी। इसके बाद इनकी एक और सर्जरी का टाइम आ जाता है, क्योंकि PHIL HEATH ने जो ये Olympia खेला था ना, ये भी हर्निया टीयर के अंदर खेला था। मतलब छः सात हफ्ते पहले Olympia से उनकी जो ये हर्निया की प्रॉब्लम है वापस आने लग गई थी। अब दिक्कत ये थी कि 2017 जितना गट PHIL HEATH का 2018 में भी था, लोगों को ये लगा कि इनकी सर्जरी 2017 में हो चुकी है तो अब तो 2018 में कंट्रोल कर लेना चाहिए, पर उनको ये नहीं पता था कि एक्चुअली में उनका हर्निया वापस से फट चुका है और इसलिए तो वो ट्रेनिंग करने से डर रहे थे, हैवी पुश नहीं कर पा रहे थे
कि कहीं टाके उनके वापस से ना खुल जाए, हर्निया वापस बाहर ना आ जाए। ऐसा ही हो भी गया।
Olympia के दौरान काफ़ी ज़्यादा पेन था उनको, उनके अंदर वो ताकत ही नहीं बची थी कि वो अपने पेट को कंट्रोल भी कर पाए। और स्टिल आप ये देखो दोस्तों, बॉडी बिल्डर्स कितना ज़्यादा हार्ड पोज करते हैं स्टेज पे। अच्छे खासे एथलीट्स के पसीने छूट जाते हैं जब वो मोस्ट मस्कुलर पोज इस किस्म का करते हैं, और स्पेशली जब आपके अंदर एक प्रॉब्लम आपके पेट में चल रही हो। पर PHIL HEATH को ये करना ही था, हारना उनके नसीब में था, लेकिन आठवें टाइटल का सवाल था, वो आखिर कैसे जोर ना लगाते
और अपने दिमाग से स्ट्रांग होकर के अपने शरीर को जितना भी पुश कर पाते वो उन्होंने कर लिया।
लेकिन एट the end अगर आप अच्छे नहीं दिख रहे हो उस दिन तो आप नहीं जीतोगे। यहाँ पर ये चीज़ ख़त्म हुई, उनकी एक और सर्जरी हुई साल के अंत में दिसंबर के आसपास, और ये सर्जरी उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ गई। इसके बाद PHIL HEATH ने कई महीनों का रेस्ट लिया, यानी चार से पाँच महीनों तक उन्होंने ट्रेनिंग भी नहीं करी।
अब ये 2019 शुरू हो चुका था। एक तरह से ये वो टाइम था 2019 में जब PHIL HEATH अपना ऑफ सीज़न करते हैं आमतौर पे हर साल और बहुत ही हैवी वज़न पे दिखाई देते हैं, यानी टू एटी, टू सेवेंटी फाइव के आसपास चले जाते थे। पर इस बार ऐसा नहीं हुआ, इस बार वो बहुत ही छोटे हो गए और बिल्कुल ट्रेनिंग ना कर पाने के कारण उन्होंने अपनी काफ़ी सारी मसल्स लूज़ कर दी थी। उनका पेट तीन सर्जरीज की वजह से बहुत ही कमज़ोर हो चुका था।
PHIL HEATH उस टाइम पे भी बस यही सोच रहे थे कि क्या करूँ मैं अपनी ज़िंदगी के साथ में। उस टाइम पे बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले गए थे, Olympia के बारे में ही बस सोचते रहते थे और ये सोचते थे कि मेरी आखिर क्या गलती थी।
शराब पीने लग गए थे, उनका टारगेट 10 Olympia टाइटल्स जीतने का था और सात टाइटल्स के बाद ही ऐसा हो गया उनके साथ।
दोस्तों सही में एक बॉडी बिल्डर जो इतना ज़्यादा फोकस्ड हो ना, उसके साथ अचानक से ऐसा हो जाए तो इंसान यही सोचता है कि मेरी क्या गलती थी।
ये टाइम बहुत अलग टाइम नहीं था उस बास्केटबॉल वाले इंसिडेंट से।
जब PHIL HEATH ने एकदम से एक बहुत ही बड़ा स्टेप ले लिया था अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करने का, क्योंकि उनसे वो गेम छीन ली गई थी।
इस बार बॉडी बिल्डिंग के सैंडोज उनसे दूर होते जा रहे थे। फिल ने हमेशा कहा कि मैं जाना जाऊँगा अपने नंबर ऑफ सैंडोज की वजह से। कितनी बार ज़िंदगी में मैंने मिस्टर Olympia टाइटल्स जीते हैं, उसी से लोग मुझे याद रखेंगे, पर ऐसा हो नहीं रहा था। अब
अनफॉर्चुनेट चीज़ ये थी कि 2019 का Olympia इतना लो स्टैंडर्ड का था, उस समय पर ब्रेंडन करी ने इस टाइटल को जीता, विलियम बोनैक सेकंड आए, और ये टॉप टू एथलीट्स इतने हल्के एथलीट्स थे कि पूरा Olympia उस साल क्रिटिसाइज हुआ अपने लो स्टैंडर्ड्स के कारण। उस साल बिग रैमी आ नहीं पाए थे, PHIL HEATH का आने का कोई सवाल नहीं था, शॉन रोडन सस्पेंडेड थे, तो ब्रेंडन करी Olympia चैंपियन बन गए। और इस साल अगर PHIL HEATH compete करने के लिए उतर जाते तो ज़रूर से वो अपना आठवां सैंडो यहाँ पर क्लेम कर लेते और ब्रेंडन करी को हरा देते। खैर ऐसा नहीं हो सका और PHIL HEATH ने भी ये कहा कि मुझे अगर पता होता इस तरीके से जाने वाला है तो मैं अलग तरीके से प्रिपेयर करता।
और इसी लो ग्रेड कॉम्पिटिशन ने फिल को वापस से उम्मीद दी Olympia में कदम रखने की। उन्होंने सोचा अब इस साल नहीं तो अगले साल।
2020 का दोस्तों साल लग जाता है और ये था पेंडेमिक ईयर, कोरोना के चलते सबसे वाहियात साल। इस साल Olympia भी बिक गया और आसार ये थे कि मिस्टर Olympia भी नहीं होगा, वो कंपटीशन ही कैंसिल हो जाएगा। पर Olympia के नए ओनर बने जेक वुड ने ये कंफर्म कर दिया कि हम Olympia करवाएंगे और साथ ही साथ उन्होंने ये भी बोल दिया कि PHIL HEATH भी इस साल वापसी करने वाले हैं। उन्होंने बिग रैमी को भी इनवाइट भेज दिया क्योंकि बिग रैमी भी क्वालिफाई नहीं हो पाए थे। तो ये सारी चीज़ें हुई, फैंस के अंदर एक्साइटमेंट बढ़ी स्पोर्ट्स को लेकर के। PHIL HEATH ने दोबारा से अपनी ट्रेनिंग करनी शुरू कर दी क्योंकि अब उनकी हीलिंग काफ़ी अच्छी हो चुकी थी। 2018 के एंड में उनकी सर्जरी हुई थी और ये 2020 चल रहा था, तो अच्छा खासा समय उन्होंने रेस्ट कर लिया था। फिल यहाँ पर ट्रेनिंग करने जाते हैं जिम में और यहाँ पर सारे जिम हो जाते हैं बंद, क्योंकि ये सारे बॉडी बिल्डर्स के साथ में प्रॉब्लम थी, आप घर से बाहर नहीं निकल सकते तो जिम किसके लिए खोलेंगे। तो इसीलिए उन्होंने चोरी छुपे ट्रेनिंग करी अपने सबसे फेमस कोलोराडो जिम में, जो था आर्मब्रस्ट प्रो जिम। और ये जिम में PHIL HEATH जाते हैं, शटर डाउन करते हैं और ट्रेनिंग शुरू करते हैं अपने बिल्कुल चुपचाप अंधेरे के अंदर। कार वो जिम से बहुत ही दूर पार्क कर देते हैं ताकि किसी को शक भी ना हो कि कोई जिम के अंदर प्रेजेंट भी है। इस तरीके से उन्होंने छः सात महीने लगातार ट्रेनिंग करी, अपनी खोई हुई मसल्स को वापस से इकट्ठा किया। उनके ट्रेनर हैनी रम्बॉट जो हमेशा उनके साथ रहते थे, इस बार फिल की पूरी प्रेप के दौरान वो उनसे दूर थे, मतलब सिर्फ वीडियो कॉलिंग पे और फोटोज़ एक्सचेंज करके ही कम्युनिकेशन हो पा रहा था एक कोच और एथलीट का। आमतौर पे इतने बड़े एथलीट के कोचेज उनके साथ में काफ़ी रहते हैं, लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं था और किसी भी बॉडी बिल्डर के साथ पॉसिबल नहीं था। Olympia शुरू होने वाला था, एजम्पशन ये लगाई जा रही थी कि इस साल शॉन रोडन तो आ नहीं रहे और PHIL HEATH के सामने जितने भी इस बार एथलीट्स आएंगे, बिग रैमी, ब्रेंडन करी, हार्डी शुपन तो खुद नए हैं, विलियम बोनैक, इनको तो पहले ही हरा चुके हैं, तो इनको हराने वाला कोई नहीं, आठवां सैंडो PHIL HEATH का इस बार पक्का। पर चीज़ें वैसे नहीं होती, इस बार भी एक सरप्राइज आने वाला था, जैसे 2018 में उनको सरप्राइज मिला था शॉन रोडन के रूप में, इस बार वो सरप्राइज बिग रैमी PHIL HEATH के लिए लाने वाले थे। और अनएक्सपेक्टेडली यहाँ पर बिग रैमी अपनी एक ऐसी फिजिक लेकर आते हैं जिसने कि उनके पूरे करियर को डिफाइन कर दिया, और ये थी रैमी की one of the best physique.
खैर फिल जैसे स्टेज पर उतरते हैं तो वो अपने उसी पोजिंग म्यूजिक के साथ उतरे जो म्यूजिक उन्होंने सन
में यूज़ किया था, लोगों को वापस से वही सब चीज़ें याद दिलाने के लिए। फैंस को नहीं मालूम था उनकी फिजिक कैसे दिखने वाली है, लेकिन जैसी उनकी एक पहली झलक दिखी तो सबसे पहले निगाह जाती है उनके मिड सेक्शन पे, जो अब कॉम्प्रोमाइज़ हो चुका था। कॉम्प्रोमाइज़ मतलब उनके मिड सेक्शन में अब टाँके दिखने लग गए थे और ये टाँके बने थे उनकी तीसरी हर्निया सर्जरी से, और इस वजह से उनके एब्स अब दिखने कम हो गए थे। सिर्फ यही नहीं, PHIL HEATH के शोल्डर्स अब उतने वेल राउंडेड नहीं थे, उनकी चेस्ट उतनी ज़्यादा फूल नहीं रही थी, उनके लेग्स छोटे हो गए थे, ग्लूट्स में फाइबर नहीं पड़ रहे थे बिकॉज अब ग्लूट्स में साइज ही नहीं बचा था। इतनी सारी खामियों के साथ एक बॉडी बिल्डर मिस्टर Olympia कैसे बन सकता है? लोगों ने उम्मीद लगाई कि हमें 2011, 12 या 13 के PHIL HEATH देखने को मिलेंगे, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप 10 सालों बाद वैसे ही दिख जाओ जैसे आप 10 साल पहले थे। तो PHIL HEATH यहाँ पर डेफिनेटली एक परफेक्ट फिजिक्स से बहुत दूर थे। और सबसे बुरी चीज़ उनके करियर में इस बार ये हुई कि फर्स्ट टाइम अपनी लाइफ में पीक मिस कर दी। मतलब एक सेवन टाइम मिस्टर Olympia ये बोल रहा है कि मैंने अपनी लाइफ में पीक मिस कर दी, लेकिन अपना पुराना पोजिंग म्यूजिक यूज़ करके वो लोगों को यही जताना चाह रहे थे कि मैं अभी भी वही PHIL HEATH हूँ जिसे आपने पहले बहुत चाहा था। और शायद वो खुद को यकीन दिलाने की कोशिश कर रहे थे कि मेरे अंदर अभी भी अंश बचे हैं उस पुराने PHIL HEATH के। इस साल इस मिस्टर Olympia को बिग रैमी जीत लेते हैं और PHIL HEATH यहाँ पर तीसरी प्लेसिंग लेते हैं, यानी ब्रेंडन करी भी उनको हरा गए थे। अच्छी बात यह हुई कि थर्ड प्लेसिंग लेने के बावजूद भी PHIL HEATH के मुंह पे एक स्माइल थी इस बार, और वैसा उन्होंने बिहेव नहीं किया जैसे उन्होंने 2018 में किया था। उनको ये समझ आ गया था कि हार एक्सेप्ट कैसे की जाती है और हमेशा आप नहीं जीत सकते। तो फिल यहाँ पर थर्ड प्लेसिंग लेते हैं, खुश होते हैं, और ये वही थर्ड प्लेसिंग थी जो 2008 में भी उनको अपने पहले मिस्टर Olympia में मिली थी, और इस बार वही थर्ड प्लेसिंग उनको अपने इस लास्ट मिस्टर Olympia में मिलती है, और फिल यहाँ पर अपना लास्ट Olympia खेल के हट जाते हैं। तो दोस्तों ये तो PHIL HEATH की पूरी कॉम्पिटिटिव हिस्ट्री हो गई जो मैंने आपको पूरी खोल के बता दी है, लेकिन अभी PHIL HEATH ने कोई रिटायरमेंट अनाउंस नहीं किया। PHIL HEATH की एक बायोपिक भी आने वाली है, एक उनकी खुद की बनाई हुई फिल्म जो कि ड्वेन जॉनसन ने एक्चुअली प्रोड्यूस किया, लेकिन PHIL HEATH उसमें खुद ही अपने पूरे करियर के बारे में बताएंगे, जिसका नाम है ब्रेकिंग Olympia, और वो फिल्म आज तक भी रिलीज़ नहीं हुई है। वैसे 2020 में आ जानी चाहिए थी, तो मैंने सोचा वो नहीं आ रही तो ये बायोग्राफी तो आ जाए। उम्मीदें लगाई जा रही है कि वो बिल्कुल अब इस साल रिलीज़ होने वाली है कुछ ही समय में। तो इसके अंदर PHIL HEATH काफ़ी सारी चीज़ें बताएंगे। इसके साथ साथ PHIL HEATH का ये कहना है कि वो वापस Olympia में आ सकते हैं। इस साल की काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्पेकुलेशंस थी कि 2023 में वो आएंगे, पर उन्होंने मना कर दिया, और अब ये लगाया जा रहा है कि 2024 में हमें दोबारा PHIL HEATH दिख सकते हैं। जिन PHIL HEATH को हम जानते थे एक एरोगेंट इंसान के रूप में, ऐसा नहीं है कि वो अब बिल्कुल सही हो चुके हैं, लेकिन हमेशा हर एक इंसान में कुछ ना कुछ खामियां होती है। और ये बिल्कुल सच बात है कि PHIL HEATH एक एरोगेंट इंसान रहे हैं एक समय पर, और वो इसीलिए क्योंकि उनकी आदत थी स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ों को बोल देने की। कई बार वो फैंस से भी लड़ जाया करते थे, और ये हुआ था 2015-16 के ईयर में, जब वो काफ़ी कॉम्पिटिटिव और काफ़ी ऊपर थे अपने करियर में, और जब लोग क्रिटिसाइज़ करते थे उन्हें तो इन्हें लगता था काय ग्रीन को तो इतना ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, मुझे क्यों क्रिटिसाइज़ किया जाता है। जबकि काय ग्रीन भी कुछ कम नहीं थे अगर देखा जाए तो, फिजिक में कमियां उनके भी थी, स्टेज पे गुस्सा उन्हें भी आता था और काफ़ी ज़्यादा ही बल्कि आता था, लेकिन फिल को हमेशा एक विलन की तरह देखा गया, इस वजह से वो बहुत ज़्यादा बिटर हो गए थे। लेकिन ओवर the time उन्होंने ये भी सीखा है कि ऐसा भी होता है।
लोग बेस्ट इंसान को ही क्रिटिसाइज़ करते हैं और ये PHIL HEATH का ही क्यूट है कि दे क्रिटिसाइज़ द बेस्ट. आज हाडी शुपन बेस्ट बने हैं तो हम उनमें कमियां निकालते हैं, बिग रैमी जब तक बेस्ट थे हम उनमें भी कमी निकालते थे, लेकिन ट्वेंटियथ प्लेस वाले को कोई क्रिटिसाइज़ करना नहीं आता। तो PHIL HEATH ने इन चीज़ों को झेलना सीखा है, इन चीज़ों के साथ ग्रो होना सीखा है। पर हाँ, उनकी ये बेसिक नेचर है कि वो क्रिटिसाइज़ होना पसंद नहीं करते। उनके साथ पता है एक दिक्कत हुई है, उन्होंने ना एक समय पे नेगेटिव कमेंट्स पे बहुत रिप्लाई किया और इस चीज़ को ना विक्टर मार्टिनेस ने बड़ा सही समझाया, ये सुनो।
Professional advice on how to handle some of these negative feedbacks, I think that would be the best way. But attacking the negative feedbacks with more negativity, I think that's definitely the wrong way to go about it, because now he's giving them more fuel for the hate.
तो ये सच है, अगर आप जितना रिप्लाई करोगे ना उतना ज़्यादा लोग बातें बनाएंगे और उतना ही ज़्यादा आपको लपेटते रहेंगे, इमेज आप ही की ख़राब होनी है। और सोशल मीडिया के दौर में सबसे पहले मिस्टर Olympia होने के कारण PHIL HEATH को ये, अ, बैकलैश बहुत ज़्यादा मिला। आज जैसे कि हम लोग किसी भी चीज़ को क्रिटिसाइज़ बहुत ईजीली कर देते हैं, जज बहुत ईजीली कर देते हैं, पहले लोग ये कर ही नहीं पाते थे क्योंकि हम पे सुविधा ही नहीं होती थी ये सब करने के लिए। सोशल मीडिया ने सब लोगों के हाथ में एक टूल पकड़ा दिया कि हम किसी के भी बारे में कमेंट कर सकते हैं, ईजीली हम क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं किसी भी चीज़ को, और आज हमारी ये नेचर ज़्यादा है। तो PHIL HEATH को क्रिटिसिज्म मिला, उनके बाद वाले जितने भी एथलीट्स हैं ना उन सबको भी क्रिटिसिज्म मिला है, लेकिन सबसे पहले ये चीज़ PHIL HEATH ने झेली और वो ठीक तरीके से इन चीज़ों को नहीं संभाल पाए। पर इसकी मैं दूसरी साइड आपके सामने रखना चाहता हूँ दोस्तों, और मैं यही कहूँगा कि उनकी जो बातें हैं ना, इतना ज़्यादा वो मोटिवेशनल बात आज के टाइम पे कर रहे हैं। आप उनके पॉडकास्ट देखते हो, तीन तीन चार चार घंटे के पॉडकास्ट कितने चैनल्स के साथ वो कर चुके हैं। फिल ने बोला था रिटायरमेंट के बाद मैं फैंस को वो सब चीज़ें वापस बताऊंगा जो मैंने बॉडी बिल्डिंग से सीखी हैं। अब उनकी बातें सुनोगे आपको पता लगेगा कि ये एथलीट सही में कितनी ज़्यादा नॉलेज दे रहा है, और जितने अच्छे स्पीकर PHIL HEATH है ना, जितना डीप में वो बातों को एनालाइज करके आपके आगे बोल देते हैं, उनका ओपिनियन, उनका परसेप्शन बहुत अलग है। ये बिलीव करो, वो जब कोई भी बात बोलते हैं ना तो उसके पीछे इतनी ज़्यादा गहराई होती है, आपको लगेगा यार कितना एक वाइज मैन हमें कोई बात सिखा रहा है। इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि मैं PHIL HEATH का फ़ैन हूँ, बोल इसलिए रहा हूँ क्योंकि इन्हीं चीज़ों ने मुझे PHIL HEATH का फ़ैन बनाया है। PHIL HEATH के आज आप इंस्टाग्राम पोस्ट और स्टोरीज पर उनको फॉलो करते हो, इंस्टाग्राम पे हमेशा हैप्पी संडे हैप्पी मंडे, अपने दिन को अच्छे से यूज़ करो, जिम करो, वर्कआउट करो, बिजनेस करो, जो करना है वो करो, इस तरीके की बातें, और हमेशा ही मोटिवेट करने की कोशिश करते हैं अपनी जनता को।
So keep in mind that your attitude is everything, no matter what. I don't care if you're if you're cleaning toilets. I don't care if you're trying to be the best bodybuilder in the world. You gotta be the best at it. You gotta be the best at everything you do, because that's what you were designed to do. And you're gonna develop some skills, some characteristics that are gonna promote you. All right. So be well, be encouraged. Have a great, awesome day. Peace.
Even दो लोग आज भी उनको उस तरीके से याद रखते हैं कि वो काफ़ी एरोगेंट है। मेरे हिसाब से हमने सिर्फ उनकी एक ही साइड देखी है और बाकी के बहुत सारे ऐसे पहलू हैं PHIL HEATH की लाइफ के चैप्टर के जो हमने मिस कर दिए। बहुत सारे स्ट्रगल्स उन्होंने अपनी ज़िंदगी में सही में करी है, ऐसा नहीं है कि उनको सब चीज़ें मिल गई थी। तो मूवीज़ के ऊपर हमें थोड़ा कम जाना चाहिए और रियलिटी हमें देखनी चाहिए। हर एक एथलीट की लाइफ में इम्परफेक्शंस तो होते ही हैं। PHIL HEATH की लाइफ में पॉइंट आउट ज़्यादा इसलिए हुए क्योंकि वो टॉप पे थे। PHIL HEATH बोलते हैं कि विनिंग आपकी हैबिट बन सकती है, मेरी भी बन गई थी और उसके बाद हार एक्सेप्ट करने के लिए जिगर चाहिए होता है जो मुझ में नहीं था। तो डेफिनेटली ओवर द टाइम उन्होंने ये भी सीखा है कि हमेशा आपकी लाइफ उतनी परफेक्ट नहीं जा सकती जैसा आप प्लान करते हो। दस मिस्टर Olympia टाइटल्स तो PHIL HEATH को कभी भी नहीं मिले। डेफिनेटली अपनी उस परफेक्ट प्लानिंग से वो हमेशा दूर रहेंगे। लेकिन आज PHIL HEATH बहुत खुश हैं और अपनी ज़िंदगी में बहुत ही पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड के साथ में ट्रेनिंग कर रहे हैं, हेल्दी फील कर रहे हैं और हाँ टी आर टी डोजेस पर भी चल रहे हैं। तो अभी काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। अगर अभी के आप PHIL HEATH को देखो तो पॉसिबल नहीं होगा इनको कहना कि ये रिटायर्ड हैं। फिलहाल ये अपने कई सारे शोज़ भी करवाते हैं जिसमें से कि एक होता है PHIL HEATH क्लासिक। कई सारे लोग उनको नेगेटिवली याद रखते हैं, बहुत सारे लोग उनको पॉजिटिवली याद रखते हैं एक ग्रेट चैंपियन के तौर पे, क्योंकि सही में वो एक ग्रेट चैंपियन है। क्योंकि सीरियसली लेट्स गेट रियल, अगर आप सात मिस्टर Olympia टाइटल्स जीत रहे हो तो आप एक ग्रेट चैंपियन हो। आप तुक्के में एक से दो मिस्टर Olympia टाइटल्स जीत सकते हो, एक या दो, लेकिन तीसरा अगर जीतने लगो, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, तो आप तुक्का नहीं मार रहे हो, आप डेफिनेटली बहुत ही ऊपर हो बाकी के एथलीट्स से। तो इसीलिए PHIL HEATH आज काफ़ी पॉजिटिव रहते हैं, इवन दो उनको पता है उनके हेटर्स काफ़ी सारे हैं, लेकिन इसी को कहते हैं आगे बढ़ जाना। जैसे काई ग्रीन और वो आगे दोनों बढ़ गए, आज दोनों के दोनों दोस्त हैं और दोनों के पास एक दूसरे के फ़ोन नंबर से बात करते हैं और अब एक दूसरे को चिढ़ाते भी हैं तो ट्रॉल वाले वे में, फ़न वाले वे में, जैसे कि अभी रिसेंटली फिल और काई के बीच में ऐसा हुआ था। तो उनका भी रिलेशन ग्रो कर गया टाइम के साथ साथ और अब टाइटल जीतना हारना इन लोगों के लिए मैटर ही नहीं करता है, उस स्टेज से लाइफ की बाहर आ चुके हैं। तो ये सब एक पड़ाव होते हैं इंसान की ज़िंदगी के जो उसे जीने पड़ते हैं। और PHIL HEATH के यार मैंने आपको सारे पड़ाव बताए हैं दोस्तों इस वीडियो में जितने पॉसिबल थे। वैसे अभी भी बहुत कुछ बताया जा सकता है, लेकिन वीडियो यहाँ से भी डबल टाइम की हो जाएगी, दो घंटे तक पहुँच जाएगी, क्योंकि इसके अंदर मैंने आपको ट्रेनिंग के बारे में नहीं बताया, फिल के स्पेशल डाइट प्रोटोकॉल के बारे में नहीं बताया जो वो हमेशा यूज़ करते हैं, जिसके अंदर वो सारे मील्स बिलीव करते हैं कि पहले ले लो वर्कआउट से, सिर्फ एक मील छोड़ दो और वो वर्कआउट के बाद लेना, जिसका फ़ायदा ये होता है कि उससे पहले आपने इतने मील्स ले लिए होते हैं कि आपके अंदर अच्छी खासी एनर्जी होती है एक्सरसाइज करने की और आप खुद को इतना ज़्यादा पुश कर सकते हो और बेस्ट रिजल्ट्स ला सकते हो, चाहे डाइटिंग चाहे बल्किंग में। साथ ही साथ मैंने आपको PHIL HEATH के वो तीन स्पेशल सैंडोज के बारे में नहीं बताया जो सिर्फ उन्हीं के पास है, गोल्डन वन, ओरिजिनल वन और उसी के साथ साथ अभी का मिलने वाला सैंडो। मैंने आपको ये भी नहीं बताया कि PHIL HEATH की पर्सनल लाइफ कैसी रही है, उनके साथ धोखे कितने लोगों ने करे हैं, हैनी और फिल का रिलेशन कितना गहरा था उसका भी मैंने आपको ज़्यादा अंदाज़ा नहीं दिया। इनफैक्ट 2018 की प्री जजिंग जब खत्म हुई थी तो हैनी रमबॉट ने PHIL HEATH को बोला था कि हम दोनों को घुटने पे बैठ के प्रे करना चाहिए और इन दोनों ने एक साथ बैठ के प्रे करा था अगले दिन के लिए। तो बहुत बचकानी चीज़ शायद आपको लग रही हो, लेकिन इंसान हर एक वो चीज़ की कोशिश करता है जिसको वो दिलो जान से चाहता है। उस टाइम पे वो उस टाइटल से, आठवें टाइटल से सबसे ज़्यादा जुड़े हुए थे। जब प्रिपरेशन से काम नहीं बना तो ये चीज़ भी इन दोनों ने मिलकर करी थी।
तो बहुत ही इमोशनल जर्नी थी दोस्तों PHIL HEATH की। मे बी इमोशंस आपको उतने शायद ना भी लगे हो, पर हर एक इंसान की जर्नी टफ होती है, चाहे वो एक नॉर्मल इंसान हम जैसा हो या फिर हो the gift PHIL HEATH. बस दोस्तों यही थी biography the dream killer PHIL HEATH की, और आज तक की सबसे लेंदिएस्ट बायोग्राफी रही है ये ऑल अबाउट Olympia की। स्टिल मैं पूरी तरह से सेटिस्फाई नहीं हुआ कि मैंने एक बहुत अच्छी बनाई है, बिकॉज वही लगता है कि और इसमें मैं क्या करूँ उसको और एक्साइटिंग बनाने के लिए। फिलहाल एक घंटे पंद्रह मिनट के आसपास इस पूरी बायोग्राफी का एक रन टाइम हो जाएगा अगर मैं इसको एक साथ डालता, लेकिन फिर भी अभी भी काफ़ी लंबी चली गई है दो टुकड़ों में भी। बस आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे बताना, मसल ब्लेज वाला प्रोटीन भी चेक कर लेना। अब मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।